हेलो मेरे प्यारे प्यारे दोस्त, उम्मीद करते हैं आप सब लोग ठीक होंगे और खुश होंगे। तो गाइस आज हम बनाने वाले हैं फ्रूट सलाद और बताएँगे आपको कि उसके हेल्थ बेनिफिट्स क्या हैं। सो गाइस वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो के न्यू अपडेट्स आप तक सबसे पहले पहुँच सके। सो गाइस Fruit Salad बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पे एप्पल लिया है। तो आइए जान लेते हैं एप्पल के हेल्थ बेनिफिट्स के बारे में। Apples are rich in fibre and antioxidants. रोज़ाना एप्पल खाने पर यह आपको बहुत सारी बीमारी से बचाता है, जैसे कि diabetes, heart disease and cancer. Apple may also promote weight loss and improve gut and brain health and also boost your immune system, bone health, good heart and ये आपके ब्रेन मेमोरी को भी स्ट्रॉन्ग बनाता है। और अगर आप पर डे दो एप्पल खाते हैं तो ये आपके हार्ट हेल्थ को बहुत ही स्ट्रॉन्ग बनाता है। सो गाइस हमने यहाँ पे छोटे एप्पल का यूज़ किया है। अगर आप चाहते हैं तो किसी भी तरह का एप्पल का यूज़ कर सकते हैं तो आपको सेम बेनिफिट्स मिल जाएँगे। तो गाइज़ एप्पल खाने के साथ साथ आप उसका छिलका भी खा सकते हैं। छिलका को इस तरह बिना निकाले आप उसको सलाद में ऐड कर लीजिए या तो फिर ऐसे ही खाइए, क्योंकि छिलका के अंदर भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं जो हेल्प करता है कैंसर को फाइट करने में, ब्लड प्रेशर और कोलेस्ट्रॉल लेवल को कंट्रोल करता है and also can help you to improve your lungs strength. So guys आपने एंटीऑक्सीडेंट्स के बारे में बहुत सुना होगा और सब लोग यही आपको प्रेफर करते हैं कि एंटीऑक्सीडेंट्स वाले फूड आपको खाना चाहिए। तो क्या आपको पता है एंटीऑक्सीडेंट्स हमारे बॉडी में किस तरह वर्क करता है? तो आइए जान लेते हैं हमारे बॉडी में इसका क्या काम है। सो गाइज़ जैसे कि आप सभी को पता है आजकल के टाइम पे कितना ज़्यादा पोल्यूशन होता है और एयर पोल्यूशन होना तो आम बात हो गई है। तो गाइज़ जो हम ऑक्सीजन इनहेल करते हैं अपने अंदर, वो ऑक्सीजन जो हमारे अंदर जाता है वो बहुत ही ज़्यादा पॉल्यूटेड होता है, डिफेक्टिव होता है, जो अंदर जाते ही हमारे बॉडी के ऑर्गन्स को इफ़ेक्ट करने लगता है। तो गाइज़ ये जो डिफेक्टिव ऑक्सीजन होता है ये हमारे बॉडी के अंदर जाते ही हमारे बॉडी के ऑर्गन्स को इफ़ेक्ट करने लगता है, डैमेज करने लगता है, हमारे लंग्स को, हमारे आइज़ को, हमारे स्किन को ख़राब करने लगता है, जिससे हम वक्त से पहले बूढ़े हो जाते हैं, हम बीमार हो जाते हैं, आ, हमारी हेल्थ प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। तो गाइज़ यहीं पे एंटीऑक्सीडेंट्स बहुत ही अहम किरदार निभाता है, हमारे बॉडी के ऑर्गन्स को डिफेक्टिव ऑक्सीजन से प्रोटेक्ट करता है, उससे फाइट करता है, जिससे वो हमारे ऑर्गन को इफ़ेक्ट नहीं कर सके।
सो गाइस बेसिकली एंटीऑक्सीडेंट्स हमारे बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, तो इसीलिए कोशिश करें कि जब भी आप कुछ खाना खाएं, जो भी चीज़ आप अपने अंदर मतलब आप कुछ भी खा रहे हैं, कुछ भी पी रहे हैं, तो ये कोशिश करें कि एंटीऑक्सीडेंट से भरा हो, जिससे हमारा बॉडी के ऑर्गन्स को प्रोटेक्शन मिले, जिससे हमारा बॉडी, हमारा हेल्थ, हमारा ऑर्गन्स ख़राब होने से बच सके। सो गाइस जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे हमने छोटे-छोटे टुकड़ों में एप्पल्स को कट कर लिया है, क्योंकि हमें सलाद बनाना है, तो इसीलिए हम यहाँ पे छोटे-छोटे पतले-पतले टुकड़ों में यहाँ पे स्लाइसेस कर लिए हैं एप्पल के। तो इसको हम एक बॉल में रख लेंगे। तो गाइस अब बारी आती है ग्रेप्स की। वैसे तो ग्रेप्स ग्रीन कलर का होता है, लेकिन आज हम सलाद में यूज़ कर रहे हैं dark red and purple colour का grapes, because dark red and purple color grapes are higher in antioxidants uh, than green and white grapes. Antioxidants can help to protect your cells from free radicals, which are a natural byproduct of your body's biological process. Grapes are also high in vitamin C and vitamin E. Both are essential for maintaining healthy and youthful looking skin. Grapes also have vitamin K and potassium. Vitamin K plays a crucial role in blood clotting and bone health. They can help reduce of scars and dark spots as well as generally dull looking skin. Grapes are a good source of potassium, a mineral that helps balance fluids in your body. Potassium can help bring down high blood pressure and lower your risk of heart disease and stroke. Grapes आपके बॉडी के ब्लड को पतला बनाने में मदद करता है, तो इसीलिए जिसका ब्लड पहले से ही पतला हो वो लोग ग्रेप्स को अवॉइड करें। अगर आप रात को ग्रेप्स खाते हैं तो ये आपको सोने में हेल्प करता है because of they have melatonin. तो अब बारी आती है बनानास की, जो हमारा बहुत ही ज़्यादा फेवरेट फ्रूट है। तो bananas are rich in potassium, fibre and magnesium. They may improve your digestion and heart health. Banana may support weight loss because they are relatively low in calories. रोज़ाना सुबह दो केला खाने से ये बहुत देर तक आपकी बॉडी को फुल रखता है और अनवांटेड और अनहेल्दी क्रेविंग से भी बचाता है, जिससे आप अपना वेट लॉस बहुत ही इजीली कर सकते हैं। इवनिंग और नाइट में इसको अवॉइड करें because इससे आपकी तबीयत ख़राब हो सकती है, इससे आपको कोल्ड हो सकता है, कफ हो सकता है, तो इसीलिए इवनिंग में और नाइट में इसको अवॉइड करें।
और अगर आप नाइट में इसको खाते हैं तो ये आपका वेट गेन भी कर सकता है। Both ripe and unripe bananas can satisfy your sweet tooth, यानी मीठा खाने की चाहत को पूरा कर सकता है और आपको हेल्दी रखने में मदद करता है। It's a good source of vitamin A, vitamin C, good for your skin, blood pressure, heart health, digestive system and gas की परेशानी को भी दूर करने में मदद करता है। Banana peel has whitening properties and numerous antioxidants that will not only make your lips glossier but also plumper. Rub cold banana peels on your lips for 10 minutes every day for a week and you can see the best result. और इसमें आप हल्दी पाउडर डालकर इसको एज ए स्क्रबर भी यूज़ कर सकते हैं, जो आपकी स्किन के टर्न को रिड्यूस करने में मदद करता है, डार्क सर्कल को कम करता है, एक्नी से फाइट करता है और डल स्किन को क्लीन करता है। तो अब बारी आती है ऑरेंज की। It's a good source of vitamin C. एक ह्यूमन बॉडी को डेली 65 टू 90 मिलीग्राम विटामिन सी की रिक्वायरमेंट होती है। अगर आप per day one medium size orange intake करते हैं तो वो आपकी बॉडी में विटामिन सी के रिक्वायरमेंट को फुलफिल कर सकता है। And also boost your immunity, improve the appearance of your skin, reduce the development of ulcers in the stomach, prevent loss of hair. The fiber in orange can keep blood sugar levels in check and reduce high cholesterol to prevent cardiovascular disease. तो गाइज़ जनरली क्या होता है कि हम ऑरेंज को खा लेते हैं लेकिन उसका पील को जो है फेंक देते हैं, यानी उसका छिलका को हम फेंक देते हैं, डस्टबिन में डाल देते हैं। लेकिन गाइज़ क्या आपको मालूम है कि उसके छिलके से हमको कितनी बेनिफिट्स मिल सकती है? तो आइए जान लेते हैं। Orange peels are rich in vitamin C which can help to cure multiple skin problems such as blackheads, dead cells, acne, pores, dark circle and dry skin. It also helps brighten your skin. Orange के छिलके को धूप में सुखाकर उसका पाउडर बनाकर आप हफ्ते में दो बार एज ए फेस पैक आप यूज़ कर सकते हैं, जिससे आपका स्किन लाइटन एंड ब्राइटन हो सकता है। तो गाइस अगर आप इसके फेस पैक को डेली बेसिस में यूज़ करेंगे तो हो सकता है कि ये आपकी स्किन के ड्राइनेस को बढ़ा सकता है, तो इसीलिए हम सजेस्ट करेंगे कि आप हफ्ते में दो बार ही यूज़ करें। सो गाइस जैसे कि हमने कहा कि oranges are rich in vitamin C, तो आइए जान लेते हैं विटामिन सी हमारे बॉडी में क्या काम करता है और कैसा रोल प्ले करता है, उसका किरदार क्या है।
तो guys vitamin C also known as ascorbic acid, ये नेसेसरी है हमारे बॉडी के ग्रोथ के लिए, डेवलपमेंट के लिए। Also helps to repair body tissues. अगर हमें चोट लग जाए तो विटामिन सी घाव भरने के प्रोसेस में इंटरनली हेल्प करता है। Also maintaining cartilage, bones and teeth. तो गाइस विटामिन सी हमारे शरीर में कोलाजिन बनाता है। तो हमारे बालों में, हमारे नेल्स में, हमारे स्किन में, हमारे बोन्स में कोलाजिन होता है। तो इन सब के अच्छे फंक्शनिंग के लिए, कोलाजिन के बॉडी में बनने के लिए हमारे बॉडी में विटामिन सी की ज़रूरत होती है। विटामिन सी स्किन को सॉफ्ट और ग्लोइंग रखने में मदद करता है, स्किन को यंगर बनाता है, इम्यूनिटी को बूस्ट करने में बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है, जिसके कारण बॉडी वायरल इन्फेक्शन से प्रोटेक्टेड रहता है। विटामिन सी में एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं जो हमारे बॉडी के ऑर्गन्स को प्रोटेक्ट करता है डिफेक्टिव ऑक्सीजन से। तो विटामिन सी का किरदार बहुत ही अहम होता है हमारे बॉडी के लिए। तो इसीलिए हमेशा कोशिश करें कि विटामिन सी से भरपूर फ्रूट्स खाएं, वेजिटेबल्स खाएं, जो आपकी बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो गाइस अब बारी आती है ड्रैगन फ्रूट्स की। तो dragon fruits are rich in vitamin C, fibre and other antioxidants which are good for your immune system. It can boost your iron levels. Iron is improved for moving oxygen through your body and giving you energy and increase your blood cells, which is highly essential for pregnant women. The dragon fruit is low in calories, making it a perfect weight loss everyday snacks. Every day eating dragon fruit can enhance the production of hemoglobin. Dragon fruit making your skin look super of aging and making it look more healthful. So guys आप देख पा रहे हैं ये कितना प्यारा लग रहा है। इसका अंदर का जो पार्ट है ये बहुत ही खूबसूरत है, बहुत ही प्यारा है और बहुत ही टेस्टी भी होता है। इसको, इसका, आ, मतलब इसका जो स्किन है, ऊपर का जो स्किन है ये ड्रैगन के स्किन के साथ मैच करता है। That's why इसका नाम रखा गया है ड्रैगन फ्रूट। सो गाइस इसके अंदर जो आप टीनी डार्क ब्लैक कलर का सीड देख रहे हैं, they are rich in omega three and omega nine fatty acids. They are good for the heart and reduce the risk of cardiovascular disease. तो गाइस एक सवाल तो सबका होता है कि कीवी फ्रूट और ड्रैगन फ्रूट इतना ज़्यादा महंगा क्यों होता है? Because यहाँ पर जो होता है इंडिया में इसका कल्टीवेशन जो है लिमिटेड है और इसका जो डिमांड है लोगों का बहुत ही रेयर है, तो इस वजह से इसका जो सप्लाई है बहुत कम होता है और इस वजह से इसका जो प्राइस रेंज है वो बहुत ही हाई होता है। एक बात तो सच है गाइस, कीवी फ्रूट और ड्रैगन फ्रूट इतना ज़्यादा टेस्टी नहीं होता है बाकी के फ्रूट्स के मुताबिक। तो गाइस टेस्टी हो या ना हो, इसका जो हेल्थ बेनिफिट्स है बहुत ही ज़्यादा होता है। अगर आप हेल्दी रहना चाहते हैं, आप अच्छी सेहत बनाना चाहते हैं तो इस फ्रूट्स के ऑप्शन को चूज़ कर सकते हैं।
सो गाइस ये खाने में टेस्टी हो ना हो बट ये दिखने में काफ़ी ब्यूटीफुल होता है, काफ़ी प्यारा होता है, जो जिसको आप देखते ही ना मन करेगा कि आप खा लें इसको। लेकिन गाइस सच माने तो ये इतना ज़्यादा टेस्टी नहीं होता, बट दिखने में बहुत खूबसूरत और बहुत ही हेल्दी होता है। सो गाइस जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे हमने ड्रैगन फ्रूट्स को काट लिया है। अब हम इसको बाकी सारे फ्रूट्स के साथ मिक्स कर लेंगे और फिर हम इसका फ्रूट चाट या फ्रूट सलाद बना लेंगे। तो गाइज़ हम यहाँ पे फ्रूट चाट बनाने के लिए पाँच फ्रूट्स का यूज़ किया है। आप चाहे तो और भी ज़्यादा फ्रूट्स का यूज़ कर सकते हैं, आ, कोई भी हर्ज नहीं है। आप अपने अकॉर्डिंग अपने पसंद का फ्रूट्स आप आ, मिक्स करके उसका चाट बना सकते हैं या सलाद बना सकते हैं। सो गाइस जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे हमने सारे फ्रूट्स को मिक्स कर लिया है। तो आप चाहें तो इस तरह भी आप खा सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पे थोड़ा सा ट्विस्ट करेंगे, यहाँ पे थोड़ा सा हम उसको चटपटा बनाएंगे ताकि हेल्दी के साथ साथ हमको टेस्टी भी लगे। सो गाइस Fruit Salad बनाने के लिए सबसे पहले हम इसमें ऐड कर लेंगे ब्लैक पेपर। अब हम इन सारे फ्रूट्स को इस तरह से ऊपर नीचे करते हुए मिक्स कर लेंगे। सो गाइस अब बारी आती है हमारा पसंदीदा चाट मसाला की। तो चाट मसाला हमारे फ्रूट सलाद को बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और डिलीशियस बना देता है। सो गाइस कुछ लोग फ्रूट्स में आ, शुगर का ऐड करते हैं, चीनी मिलाकर उसको खाते हैं। गाइस वो बहुत ही ज़्यादा अनहेल्दी बना देता है, क्योंकि शुगर ऑब्वियसली सबको मालूम है शुगर कितना हानिकारक होता है बॉडी के लिए। तो इसीलिए हमेशा शुगर को अवॉइड करें। अगर आप चाहते हैं कि आपको टेस्टी लगे फ्रूट सलाद, मज़ा आए खाने में, तो आप इस तरह से आप चाट मसाला ऐड करके खा सकते हैं, जो इसका टेस्ट को दस गुना बढ़ा देता है। आपको एहसास भी नहीं होगा आप कैसे आप ख़त्म कर लेंगे खाकर, आपको पता भी नहीं चलेगा और आपके बॉडी में इसके बहुत सारे फ़ायदे मिल जाएंगे। तो और थोड़ा सा टेस्ट बढ़ाने के लिए हम इसमें ऐड कर लेंगे पिंक सल्ट यानी ब्लैक सल्ट। तो ब्लैक सल्ट डालने के बाद हम सारे फ्रूट्स को इस तरह से उछालते हुए एक दूसरे से मिक्स कर लेंगे, ताकि हमारा जो चाट मसाला, हमारा जो ब्लैक पेपर और पिंक सल्ट सब कुछ अच्छी तरह से मिल जाए। तो लीजिए गाइस, हमारा हेल्दी, टेस्टी और डिलीशियस फ्रूट सलाद बनकर तैयार है। तो चलिए गाइस हम इसको खाते हैं और आपको बताते हैं कि ये कैसा लग रहा है।
So guys according to me and my family members ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस बना है। आप चाहें तो इस तरह का सलाद बनाकर अपने घर में खा सकते हैं ब्रेकफास्ट टू लंच के बीच में। और गाइस इस तरह के फ्रूट सलाद को नाइट और इवनिंग में खाना अवॉइड करें, क्योंकि इससे आपकी तबीयत ख़राब हो सकती है, आपको सर्दी लग सकता है, आपको ज़ुकाम हो सकती है। तो गाइस जब भी इस तरह का सलाद खाएं तो दोपहर के वक्त खाएं, ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और फिट रखने में मदद करता है। सो गाइस फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए फिट रहिए, हेल्दी रहिए। बाय बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़ टू ऑल ऑफ you.